आज की इस वीडियो में बच्चों सीखने वाले हैं फ्रैंकलैंड अभिक्रिया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है एनुअल एग्जाम के हिसाब से। यदि आपसे बूटज अभिक्रिया बन रहा है तो आपको फ्रैंकलैंड अभिक्रिया रटना नहीं पड़ेगा। बूटज अभिक्रिया में क्या होता है, एल्किल हैलाइड लेते हैं। इसी प्रकार से फ्रैंकलैंड अभिक्रिया में भी एल्किल हैलाइड लेंगे। एल्किल हैलाइड का मतलब होता है आर एक्स। क्या बच्चों, आर एक्स। हम जब आपसे बूटज अभिक्रिया को अच्छे तरीके से शेयर कर रहे थे उस टाइम पे आपको हमने बताया था कि सोडियम लेते हैं, कॉपर चूर्ण या सिल्वर चूर्ण, ये किसमें होता है, बूटज अभिक्रिया में। लेकिन वहीं पे बच्चों यदि हम उसके जगह में जिंक ले लेंगे तो ये हमारा अभिक्रिया फ्रैंकलैंड अभिक्रिया कहलाएगा। ये चीज भी हमने शेयर, शेयर किया था आपसे कि जो एल्किल हैलाइड होते हैं इसके दो अणु हम लेते हैं, तब वो हमारा फ्रैंकलैंड अभिक्रिया या बूटज अभिक्रिया कहलाता है। बच्चों जब आपस में रिएक्शन होता है, देखिएगा जरा, ये जो हमारा X है और ये X, ये हैलोजन परमाणु है और ये जिंक के साथ क्रिया करके Z N X two बनाता है और पैराफिन का मतलब हमें एल्केन प्राप्त होता है। जैसे बच्चों हमारा Z है तो Z N X two बनाया, बाकी ये पैराफिन है, पैराफिन मतलब एल्केन। यहाँ पे दो एल्किल समूह जुड़ जाते हैं तो एल्केन का निर्माण करते हैं। फॉर एग्जाम्पल are के जगह आप सी एच थ्री जोड़ दो बच्चों, एक्स के जगह आप आयोडीन जोड़ दो और ये जिंक का परमाणु है तो जिंक ही रहेगा, साथ में यहाँ पर आप आयोडीन लिए हो और यहाँ पे सी एच थ्री लिए हो, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। यहाँ से आपका आई और आई जेड एन से क्रिया करके जिंक के साथ हैलाइड समूह जुड़ जाएगा और ये बचेगा एक सी एच थ्री और इधर का सी एच थ्री, ये आपका पैराफिन कहलाया बच्चों और यही हमारा है फ्रैंकलैंड अभिक्रिया। देखो जरा कितना सिंपल रिएक्शन है। लोगों को परेशानी होती है कि कोई भी रिएक्शन इतना कठिन होता है जिसे हम समझ नहीं पाते हैं। एनुअल एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, चाहे आप किसी स्टेट बोर्ड से हो, आपके लिए हेल्पफुल होगा। आपको जो भी रिएक्शन चाहिए कि ये रिएक्शन हमसे नहीं बन रहा है, उसको शॉर्ट तरीके से मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। हाँ, आप लोगों का इतना जिम्मेवारी है कि कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर बताइए कि मुझे ये रिएक्शन आवश्यकता है। और बच्चों टेलीग्राम में भी मैं इनको शेयर कर दूंगा। जय हिंद, वंदे मातरम।